Good evening commandos, क्या हालचाल आप लोगों के, कैसी पढ़ाई चल रही है? और जो चैप्टर हम करते चले जा रहे हैं उनको बराबर रिवाइज कर रहे हैं ना आप, फिजिक्स में भी, केमिस्ट्री में भी और बायोलॉजी के अंदर भी। केवल बायोलॉजी मत पढ़िएगा, केवल केमिस्ट्री मत पढ़िएगा, केवल फिजिक्स मत पढ़िएगा, ठीक है? तीनों को पढ़ना है। अब तो गिनती के दिन रह गए हैं। आज कितनी, आज आपकी जो है वो, अ, ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अगस्त है आज, तो आप समझ लीजिए कि जो है वो हा-, मतलब हार्डली आपके पंद्रह दिन के आसपास का वक्त है आपके पास में। तो इसमें अच्छे से रिवाइज करो, घबराए बगैर के। नहीं ये मत देखो कितना दिन बचा है, कितना घंटा बचा है, ये देखो कि भाई हमारे कौन से पोर्शन वीक है, उनको हमें एक बार ब्रश अप करना है, जो पुराना भूल रहे हैं उसको एक बार ब्रश अप करना है। तो अभी यदि आपको लगता है कि आपको बहुत सारे वीडियो देखने से समय बचाना है तो बिल्कुल बचाइए, ठीक है। मैं आपसे कह रहा हूं ना आपसे कि ये कोई मतलब हम लोग सब जो बोलते हैं सच बोलते हैं भाई, आपका सेल्फ स्टडी सबसे इंपॉर्टेंट है बेटा, ठीक है। मैं कोशिश पूरी करूंगा कि जल्दी जल्दी आपको क्वेश्चंस को मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कॉन्सेप्ट को हम क्लिक करते हुए आगे बढ़े हैं, ठीक है। लेकिन हर बार की तरह इस बार भी मैं आपको चार बातें, क्योंकि देखो आज क्या है, इस समय, इस समय हमें हर दिन पूरे ऊर्जावान रहने की जरूरत है, मोटिवेट रहने की जरूरत है, क्योंकि यदि अदरवाइज क्या होगा कि हम पढ़ना छोड़ देंगे। छोड़ना, अरे आपको बताओ बार बार ललचाएगी वो चीज कि छोड़ दो यार, बाद में देखेंगे, नहीं हो पाएगा, ऐसा हो गया वैसा हो गया, लोग इतना पढ़ रहे हैं, लोग उतना पढ़ रहे हैं, फलाना ढिकात के तमाम चीज के। फिर हम क्या ढूंढेंगे, हम ढूंढेंगे कि कहां पे, कहां पे लाइव ट्रेन जा रही है, कौन किधर पढ़ा रहा है, सब जगह ढूंढ ढूंढ के हम कुछ कुछ करेंगे, तो उससे कुछ होगा नहीं, जो होगा वो सेल्फ स्टडी से होगा। इसलिए पढ़िए अच्छे से के। देखिए मैं आपके लिए फिर से सोचता हूं आपके बारे में, इसलिए चार लाइनें लिखता भी हूं, ठीक है। अब लिखिए तो तुम्हें सुनना पड़ेंगी। हाँ मेरा मन घबराता है, हाँ मेरा मन घबराता है, हाँ मेरा यकीन भी डगमगाता है, हाँ मेरा मन घबराता है, हाँ मेरा यकीन भी डगमगाता है, पर हौसला बढ़ता जाता है, पर हौसला बढ़ता जाता है। मैं पूरा प्रयास करूंगा, मैं पूरा प्रयास करूंगा, अपना सबसे बेहतर दूंगा, मैं पूरा प्रयास करूंगा, अपना सबसे बेहतर दूंगा, क्योंकि अफसोस से अच्छा है कर जाना, क्योंकि अफसोस से अच्छा है कर जाना, जंग लगने से बेहतर है घिस जाना, जंग लगने से बेहतर है घिस जाना। क्लियर? तो मैंने आपसे कहा, ये मेरे कमांडो, मेरा कमांडो क्या सोचता है वो, वो मैंने बताया आपको चार लाइनों में। हाँ मेरा मन घबराता है, हाँ मेरा यकीन भी डगमगाता है, पर हौसला बढ़ता जाता है। मैं पूरा प्रयास करूंगा, अपना सबसे बेहतर दूंगा, क्योंकि अफसोस से अच्छा है कर जाना, जंग लगने से बेहतर है घिस जाना। अभी लिखिए आपके लिए चार लाइनें, ठीक है। कहने का मत-, मतलब हम ऐसा नहीं है, आप कम मत समझना, हम अच्छे हैं, उच्च कोटि के कवि हैं, हमको जो है, हमको मो-, सही मो-, मामला मिले तो हम जो है वो बहुत कुछ लिख सकते हैं, कि वक्त कम मिलता है, अदरवाइज मुझे लिखने का बहुत शौक है। आ, मतलब, आ, चलिए तो अभी बातें कम काम ज्यादा, तो अभी आज के क्वेश्चंस की शुरुआत करते हैं हम के। हाँ, एक मुझे वो, आ, एक बड़ा अच्छा गाना कल बज रहा था घर पे, कोई गाना, मतलब कोई गा-, शायद भारती कुछ गाना सुन रहे होगे कि तो वो था तुझे ना देखूं तो चैन आता नहीं, क्या है, तेरे बगैर, तेरे अलावा कोई और भाता नहीं। के वो मैं गाना देखा तो मेरे को लगा कि आप एक काम कीजिए, उसको तुझे ना देखूं तो चैन मुझे आता नहीं, तेरे बगैर कुछ मुझे भाता नहीं। ये है एनसीईआरटी की बुक जो है, सच बता रहा हूं, ये ऐसा प्रेम है, ऐसा प्यार है, इससे प्यार करोगे ना सफलता देगा ये, ठीक है ना। बाकी प्यार का मुझे नहीं मालूम भाई, है ना, ठीक है ना, बाकी प्यार के बारे में चर्चा नहीं कर सकते, अभी टाइम नहीं है अपने पास, ठीक है ना, काम की बात करते हैं। चलो है ना, ठीक है, लौट के आते हैं अपने मुद्दे पे, नहीं तो बोलोगे सर कहाँ बातों में लगा दिया हमको, है ना। चलो ठीक है, सब चीजों का वक्त होता है, अपन बात करेंगे कभी यार इस मुद्दे पर, कभी पढ़ने पर फोकस करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर यह है, the reverse transcriptase is also called, के रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज को यह भी कहते हैं। ये बेटा मोस्ट, मैं जितने क्वेश्चन करा रहा हूं सब मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन है बेटा, याद रखना के प्रीवियस क्वेश्चन मैंने शामिल कर ली इसी के अंदर के। The reverse transcriptase is also called, reverse transcriptase को यह भी कहा जाता है। क्या बोलते हैं? देखो बेटा, यानी हम जानते हैं central dogma of molecular biology जानते हैं हम कि डीएनए के टेम्पलेट पर डीएनए बनता है, ऑटो कैटालिटिक एक्टिविटी, इसे बोलते हैं हम रेप्लिकेशन, इसे बोलते हैं हम रेप्लिकेशन कहते हैं। फिर डीएनए के टेम्पलेट पर एमआरएनए या आरएनए बनता है, इसे बोलते हैं हम ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं, इसे हम ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं। फिर एमआरएनए के टेम्पलेट पे क्या होता है, इससे, इसकी हेल्प से प्रोटीन बनता है, इसे हम ट्रांसलेशन कहते हैं, ठीक है ना। फिर हमने क्या देखा, कुछ वायरस, रिट्रोवायरस फैमिली में देखा हमने कि एमआरएनए के टेम्पलेट पर डीएनए बनता है, कि मतलब आरएनए के टेम्पलेट पर डीएनए बनता है, एमआरएनए आरएनए के टेम्पलेट पर डीएनए बनता है, उसे हमने क्या कहा, उसे हमने रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कहा। टैमिन और वॉल्टीमोर ने इसको बतलाया था, ठीक है। रिट्रोवायरस ग्रुप, ग्रुप के जो वायरस होते हैं उनमें हमको रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम देखने मिलता है। रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एंजाइम क्या बना रहा है, ये बना रहा होता है डीएनए, किस पर, आरएनए के टेम्पलेट पर। It is actually RNA dependent DNA polymerase. तो आंसर क्या आ गया इसका, आरएनए के टेम्पलेट को पढ़कर डीएनए को बना रहा है, डीएनए को बनाएगा तो डीएनए पॉलीमरेज, और आरएनए का टेम्पलेट पढ़ रहा है तो क्या हो गया बेटा, RNA dependent DNA polymerase. Answer is A. Clear, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड, 2021 का एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, ठीक है ना, मैं कह रहा हूं आपसे, ठीक है। VNTR is employed for, VNTR का उपयोग किसमें होता है? क्या बात है, जल्दी जल्दी आंसर आना शुरू हो गए, ठीक है। वीएनटीआर का फुल फॉर्म बताओ बच्चों, variable number of tandem repeat, variable number of tandem repeats, ठीक है, है ना, जो वास्तव में डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के जो हम कहते हैं कि जो बेसिस होता है उसमें इसको शामिल करते हैं। And restriction fragment length polymorphism जो होता है उसका जो आधार है वो वीएनटीआर है, यानी मतलब जो रिपीटेटिव सीक्वेंस बार बार दोहराए गए क्रम होते हैं वो हम सब में वेरिएशन में, उनमें वेरिएशन हमको देखने मिलता है। Micro satellite, mini satellite, satellite DNA, इसके बारे में हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। तो हमारा जो डीएनए कई बार बहुत सारा डीएनए का हिस्सा बार बार रिपीटेटिव दोहराया गया होता है और वो Variable number of tandem repeats कहलाता है और उसी के आधार पर हम जो है वो डीएनए फिंगरप्रिंट्स को पहचान पाते हैं। तो आंसर इसका होगा डीएनए फिंगरप्रिंटिंग। तो बेटा ये वाला हिस्सा अच्छे से रिवाइज करना है एनसीईआरटी से एक बार आपको, ठीक है ना, क्लियर। क्वेश्चन नंबर थ्री, अब देखो ये आपकी एनसीईआरटी की थ्योरी पर बेस्ड लॉजिकल सा क्वेश्चन है, एग्जाम में आया हुआ है, ध्यान से पढ़िए और सही उत्तर दीजिए। ठीक है, बोला इसने आपसे कि the segment of DNA has restriction site first and second, ठीक है, है ना, फर्स्ट और सेकंड रेस्ट्रिक्शन साइट है और रेस्ट्रिक्शन फ्रेगमेंट तैयार किए गए जो एबीसी है, इनको हमने इलेक्ट्रोफोरेसिस करा रहे हैं, सेपरेशन कर रहे हैं, तो कौन सा सही होगा इसके लिए? यानी इलेक्ट्रोफोरेसिस का फंडा एक्चुअली देखिए इस एक क्वेश्चन से उसने पूरा बात जान लिया आपका कि आप, आपने इलेक्ट्रोफोरेसिस के बेसिक कॉन्सेप्ट को आप समझते हैं या नहीं समझते हैं, इस एक क्वेश्चन से मालूम चल जाएगा। ठीक है, देखो सिंपल सी बात, हाँ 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 आंसर करो बेटा, पहले आप, पहले आप दिमाग लगाओ अपना, आंसर करो इसमें। ठीक है, बताओ सबसे बड़ा सेगमेंट कौन सा है? This is the, देखो दो रेस्ट्रिक्शन साइट है, एक यहां से कट लगा, एक यहां से कट लगा है। सबसे बड़ा सेगमेंट है सी, उससे छोटा सेगमेंट क्या है ए, और सबसे छोटा सेगमेंट क्या है वो है बी, सबसे छोटा है बी। ठीक है, तो याद रखिए इलेक्ट्रोफोरेसिस में साइज के अकॉर्डिंग, साइज के अकॉर्डिंग डीएनए फ्रेगमेंट जो है वो मूव करते हैं। एंड जेल के एगेरोस जेल से, एगेरोस जेल से जब डीएनए फ्रेगमेंट मूव करता है तो हमें मालूम है डीएनए पर नेगेटिव चार्ज होता है, तो ये पॉजिटिव चार्ज की ओर मूव करता है। ठीक है, तो पॉजिटिव चार्ज की ओर मूव करेगा तो आपने इनको इसको छोड़ा आपने, तो सबसे छोटा फ्रेगमेंट सबसे पहले आगे पहुंच जाएगा, तो सबसे आगे क्या होगा बी, उसके बाद ए और लास्ट में होगा सी। जो है जितना लंबा, जितना साइज बड़ा फ्रेगमेंट होगा उतना वो धीमे मूव करेगा। तो आंसर इसका आ गया beta B is the right answer. ठीक है, तो इलेक्ट्रोफोरेसिस में साइज के अकॉर्डिंग सेग्रीगेशन होता है। ठीक है, अब बताओ, चलो आप बताओ, आपको बताना है इल्यूजन का मतलब क्या होता है। इल्यूजन क्या मतलब है कि कौन सा स्टेन इस्तेमाल करते हैं इलेक्ट्रोफोरेसिस से निकाले गए डीएनए को देखने के लिए, इलेक्ट्रोफोरेसिस डीएनए होता है उसको देखने के लिए अल्ट्रावायलेट रेडिएशन यूज करते हैं, तो कौन सा स्टेन यूज करते हैं? ये प्रश्न मैं आपसे पूछ रहा हूं, आप आंसर कीजिए। स्टेन का नाम बताइए और इल्यूजन का मतलब क्या है ये बताइए, है ना। हर चीज बेटा हमको चीज जुड़ी हुई पता होना चाहिए यहां पे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने, gene regulating, gene regulation governing lactose operon of Escherichia coli that involve the lac I gene product is. के बोल रहा है आपसे कि एस्चेरिचिया कोलाई के जीन रेगुलेटिंग लैक्टोज ओपेरॉन जिसमें लेक आई जीन उत्पाद शामिल है वह है। मतलब आपको बताना है कि लेक आई जीन क्या उत्पाद बनाता है, किस तरह का उत्पाद है, कैसे काम करता है वो। ठीक है, तो gene regulation governing lactose operon of Escherichia coli, ऐसा जीन जो एस्चेरिचिया कोलाई में लैक्टोज ओपेरॉन के जीन रेगुलेशन का को गवर्न करता है, ठीक है, जिसमें कि lac I gene product involve होता है, उसके बारे में आपको बताना क्या सही है। ठीक है, अब इसके लिए ओपेरॉन को ध्यान से पढ़ा होना चाहिए, और ओपेरॉन मैंने आपको याद है बंटी वाला एग्जांपल, ओपेरॉन हमने अच्छे से पढ़ा हुआ है, ठीक है, तो अभी आप बताओ चलो उत्तर, ठीक है ना।
बताइए। देखो बेटा, लेक ऑपेरॉन के बारे में पता होना चाहिए। नॉर्मल कंडीशन में लेक ऑपेरॉन का स्विच ऑफ रहता है। नॉर्मल कंडीशन में लेक ऑपेरॉन का स्विच ऑफ रहता है क्योंकि नॉर्मल कंडीशन में बैक्टीरिया ग्लूकोज इस्तेमाल करता है, लैक्टोज यूज नहीं करता है। लेकिन जब मीडियम में लैक्टोज होता है, ग्लूकोज नहीं होता है, तब लैक्टोज पचाने वाले एंजाइमों की रिक्वायरमेंट होती है, तो तब लेक ऑपेरॉन हो जाता है इंड्यूस्ड के। और इंड्यूसर यहां पे क्या होता है, इंड्यूस आता है, तो मतलब ये इंड्यूसिबल सिस्टम होता है। और यहां पर इंड्यूसर क्या होता है, lactose molecule is the inducer. तो इसका मतलब ये है कि जहां पर जो लिखा है रिप्रेसिबल, तो वो तो गलत हो गया आपका, ठीक है ना, है ना, इंड्यूस होता है, फीडबैक भी नहीं होता इसमें, ये इंड्यूस सिस्टम होता है। अब दूसरा, इसके अलावा जो रेगुलेटर, जो आई जीन है वो रेगुलेटर जीन है के आई जीन है, आई जीन जो प्रोडक्ट में आता है वो रिप्रेसर प्रोटीन होता है। वो क्या होता है, वो होता है रिप्रेसर प्रोटीन। नॉर्मल कंडीशन में रिप्रेसर प्रोटीन ऑपरेटर जीन से जाकर जुड़ता है, जिससे कि ओपरॉन के ऑपरेशन रुक जाते हैं, ऑपरेशन ओपरॉन काम आगे नहीं कर पाता है। ओप-, लेक ओपरॉन का स्विच ऑफ करने के लिए रिप्रेसर प्रोटीन जो होता है ऑपरेटर जीन से जाकर जुड़ जाता है, ठीक है। तो एक प्रकार से क्या करता है, ये नेगेटिव कंट्रोल करता है, जुड़ जाता है, बंद करता है, तो मतलब नेगेटिव करता है, इंड्यूसिबल होता है, क्योंकि रिप्रेसर प्रोटीन जो होता है वो ट्रांसक्रिप्शन को रोकता है, ठीक है, है ना। तो ये नेगेटिव कंट्रोल हो गया इसका, रोकने का काम करता है। जब कभी ओपरॉन चालू करना होता है तो lactose sugar molecule repressor protein से जुड़ता है, lactose sugar molecule repressor protein से जुड़ता है, इसी कारण से रिप्रेसर फिर ऑपरेटर से जाकर नहीं जुड़ पाता है, तो स्विच ऑन हो जाता है, ठीक है। तो आंसर इसका delta D is the right answer. तो लेक ऑपरॉन कैसे ऑन होता है, कैसे ऑफ होता है बेटा, ये अच्छे से ध्यान रखना हमको कि लेक ऑपरॉन में जीन का सीक्वेंस क्या होता है, ठीक है। जो आपके जीन है, मतलब मैंने आपको बताया कि जेड जीन है, वाई जीन है, ए जीन के, तो चलो जीन का सीक्वेंस तो चलो मैंने बता दिया, जेड वाई। जेड जीन क्या काम करता है, वाई जीन क्या काम करता है, ए जीन क्या काम करता है, चलो तीनों के फंक्शन लिखो फटाफट, ठीक है। जेड जीन क्या काम करता है, वाई जीन क्या काम करता है, ए जीन क्या काम करता है, तीनों के फंक्शन लिखिए फटाफट। यानी जेड जीन से कौन सा एंजाइम बनेगा, वाई जीन से कौन सा एंजाइम बनेगा और ए जीन से कौन सा एंजाइम बनेगा, बताइए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव, ध्यान से देखिए और उत्तर दीजिए, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है बेटा के, और एक्सपेक्टेड क्वेश्चन एग्जाम में है, इसको ध्यान से देखिए उत्तर दीजिए, ठीक है। मॉलिक्यूलर बेसिस में बेटा अच्छे लेवल के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है ना, चैप्टर में कोई गलती नहीं करना, समझ गए बच्चे? पता नहीं जब एक एग्जाम पास आने लगता है तो ऐसा लगता है कि अब आपका हमारा साथ ज्यादा लंबा रहेगा नहीं, आप चले जाओगे, अपनी लाइफ में व्यस्त हो जाओगे, सिलेक्ट हो जाओगे अपना अलग, हालांकि सिलेक्ट होने के बाद हम लोग संपर्क में रहेंगे और ठीक है। और बाकी मतलब मैं बोलता हूं ना आपसे कि जीत, कभी भी एग्जाम में पास या फेल नहीं होते इसमें हम, या तो जीतते हैं या फिर सीखते हैं हम, के इतना मेरा प्रॉम-, इतना प्रॉमिस करो कि साथ रहेंगे हम, कि जो भी कंडीशन होगी उसमें हम लोग साथ रहेंगे। ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है बेटा लाइफ में, ठीक है। लाइफ में हाथ पकड़ना इतना इंपॉर्टेंट नहीं, साथ चलना इंपॉर्टेंट है। चलिए तो अभी उत्तर दो इसका। अब कई बच्चे क्या करेंगे, गलती करेंगे, गलती करेंगे कि अब जब इस, उस बोल रहा है, आपसे कह रहा है कि एक एमआरएनए, एक न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस रखा है डीएनए का, और बोल रहा है कि यहां पे ट्रांसक्रिप्शन हो रहा है, एमआरएनए बन रहा है, तो एमआरएनए नंबर एक, नेवर फॉरगेट that, एक चीज कभी मत भूलना बेटा के ये क्या है, जो भी कभी जो भी डबल स्ट्रैंड डीएनए है, जब वो ट्रांसक्रिप्शन करता है तो उसमें से डबल स्ट्रैंड में से केवल एक डीएनए स्ट्रैंड जो है वो एमआरएनए को बनाता है। ये हो गया है coding strand. Coding strand template के समान काम नहीं करता है। ये हो गया है आपका टेम्पलेट स्ट्रैंड। अब ऐसा कैस-, कैसे कहा मैंने, ऐसा मैंने इसलिए कहा आपसे कि जो आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम होता है वो 5 प्राइम से 3 प्राइम डायरेक्शन में काम करता है, वो 5 प्राइम से 3 प्राइम डायरेक्शन में काम करता है। नंबर एक के, यानी आरएनए पॉलीमरेज एंजाइम एमआरएनए बनाएगा, हमेशा वो 5 प्राइम से 3 प्राइम डायरेक्शन में काम करेगा, जिस स्ट्रैंड पर उसको ये डायरेक्शन मिल रही होगी वहां पे काम करेगा। इसका मतलब ये कि ये अब आप बोलोगे सर यहां भी तो मिल रही है, लेकिन बेटा टर्मिनेटर पर तो आरएनए पॉलीमरेज काम करना बंद करता है, काम करना शुरू करता है ना। आरएनए पॉलीमरेज जुड़ता कहां पर है, जुड़ता है प्रमोटर पर, और प्रमोटर से काम करना शुरू करता है, कहां पहुंचता है वो, टर्मिनेटर। तो यहां पे उल्टा डायग्राम दे रखा है इसको के, तो प्रमोटर से शुरू करता है काम और टर्मिनेटर पे काम खत्म करता है, मतलब यहां से काम शुरू करेगा और इस दिशा में जाएगा, और इस दिशा में 5 प्राइम से 3 प्राइम डायरेक्शन कहां मिलेगा हमें, इस स्ट्रैंड पर मिलेगा। यहां 5 प्राइम सामने आएगा, यहां 3 प्राइम आएगा। तो इसका मतलब है कि टेम्पलेट स्ट्रैंड का ये वाला सीक्वेंस कॉपी करेगा वो, मतलब 5 प्राइम से। अब कैसे कॉपी करेगा, पहला जी पहले आएगा, क्योंकि देखो पढ़ोगे बेटा कैसे, प्रमोटर से टर्मिनेटर की ओर पढ़ोगे उसको, आप उल्टा मत पढ़ना, ऐसे ही पढ़ोगे आप उसको, प्रमोटर से टर्मिनेटर के। तो सी जी के सामने सी आ गया, सी के सामने जी आ गया, ए के सामने यू आ गया। यू क्यों आया, क्योंकि आरएनए में थाइमिन नहीं होता, यूरेसिल होता है। ठीक है, फिर टी के सामने ए आ गया, जी के सामने सी आ गया, सी के सामने जी आ गया, टी के सामने ए आ गया, और ए के सामने क्या आ गया, यू आ गया, और 3 प्राइम आ गया। देखो अब क्या लिखा, C G U A C G A U, answer is beta B. ठीक है, बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है, मतलब जो चारगाफ्स रूल, बेस पेयरिंग, पूरे फंडे एक सिंगल क्वेश्चन ने सारा फंडा चेंज चेक कर लिया आपका। एक क्वेश्चन ने पूरा कॉन्सेप्ट आपका चेक कर लिया बेटा, ठीक है ना, समझ में आया बराबर कि देखो बेटा गलती मत करना, जब भी ट्रांसक्रिप्शन होता है तो दो डीएनए के स्ट्रैंड में से एक टेम्पलेट के समान काम करता है और एक बिल्कुल वैसा होता है जैसा एमआरएनए बनेगा, उसे बोलते हैं कोडिंग स्ट्रैंड, काम नहीं करता, केवल रेफरेंस के लिए यूज करते हैं। फिर टेम्पलेट स्ट्रैंड पर सामने आरएनए पॉलीमरेज 5 प्राइम से 3 प्राइम में काम करेगा और प्रमोटर से टर्मिनेटर की ओर काम करेगा। Clear, answer is beta B. Question number 6, the codon which has dual function, वो कोडॉन जो दोहरा काम करता है। फटाफट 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 स्टार्ट सिग्नल कोडॉन, ये मिथ्योनिन को कोड करता है, एयूजी कोड फॉर मिथ्योनिन को कोड करता है, और साथ में ये स्टार्ट सिग्नल कोडॉन है के, ये प्रोटीन सिंथेसिस की शुरुआत करता है, ठीक है ना, क्लियर। You UG, अब यूएए यूजीए और यूएजी ये नॉनसेंस कोडॉन है, इस जो है वो टर्मिनेटर कोडॉन होते हैं, याद रखिएगा, ठीक है ना। Question number 7, what is the correct sequence of process involve in central dogma principle? Central dogma सिद्धांत में इन्वॉल्व प्रक्रियाओं का सही क्रम क्या है? सबसे पहले डीएनए से डीएनए बनता है, रेप्लिकेशन, फिर डी-, फिर डीएनए के टेम्पलेट पे आरएनए बनता है, ट्रांसक्रिप्शन, और आरएनए से क्या बनता है? प्रोटीन बनता है, ट्रांसलेशन। आंसर आ गया इसका ए। क्लियर? सिंपल सा क्वेश्चन है, एग्जाम का क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। Question number 8, what is that form the basis of DNA fingerprinting? वो क्या है जो डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का आधार बनता है? अभी बताया था मैंने आपको बेटा, वो क्या है? वो है आपका वीएनटीआर आरएफएलपी, ठीक है। आरएफएलपी के अंदर VNTR restriction fragment length polymorphism, उसके ऊपर variable number of tandem repeats होते हैं, और ये रिपीट्स होते हैं वो शॉर्ट डीएनए फ्रेगमेंट होते हैं, सैटेलाइट होते हैं, माइक्रो सैटेलाइट होते हैं, मिनी सैटेलाइट होते हैं। आंसर is delta D, ठीक है, बाकी सब गड़बड़ है, ठीक है। Satellite DNA occurring is highly repeated short DNA segments. Please याद रखना, भूलना नहीं, ये एग्जाम के मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन में से एक है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 9, मैच करो, मैच करो, मैच करो फटाफट। अब तो आपको, आपको पता है वीएनटीआर इज डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, झट से लगा दिया तो ए का क्यू लगाया, मतलब आंसर आपका जो है बी और सी में। इंट्रॉन और exon split gene. Sharp and Roberts ने 1993 में बताया था कि यूकैरियोटिक में जीन स्प्लिट होते हैं, उनमें दो तरह के सीक्वेंस होते हैं, एक्सॉन और इंट्रॉन के। तो एक्सॉन इंट्रॉन, तो उसमें से हमको जब, जब, जब एक्चुअल एमआरएनए बनता है, एचएनआरएनए बनता है, उसमें एक्सॉन इंट्रॉन दोनों होते हैं। इंट्रॉन को काटकर बाहर करना होता है, एक्सॉन को आपस में जोड़ना होता है, इसे स्प्लाइसिंग प्रोसेस कहते हैं। तो बी का हो गया एस, बी का एस हो गया, आंसर आ गया बी। बाकी मैचिंग नहीं किया हमने, ठीक है। डिस्ट्रोफिन मतलब होता है लार्जेस्ट जीन है, ठीक है, और सैटेलाइट डीएनए जो है वो बल्क ऑफ डीएनए होता है, ठीक है, क्लियर। चलिए आंसर आ गया बी इसका। Question number 10, match the following column 1 को कॉलम 2 से मैच कीजिए, सही ऑप्शन को चुनिए। करो भाई, तुम करो पहले, बाद में हम करेंगे, है ना, नहीं तो सब हम ही कर डालेंगे क्वेश्चन। बताइए, टर्मिनेशन, जब भी कभी टर्मिनेशन होता है बेटा, तो वहां पर जब भी ट्रांसलेशन के बाद में प्रोटीन चेन का बनना रुकता है, टर्मिनेशन होता है, तो वहां पर जो है रिलीज फैक्टर काम करते हैं, रिलीज फैक्टर काम करते हैं, ठीक है ना, है ना, चाहे वो ट्रांसलेशन की बात करें, ट्रांसक्रिप्शन की बात करें, रिलीज फैक्टर यहां पर काम करते हैं, ठीक है, क्लियर है ना। स्टार्ट से स्टॉप से कोडॉन आएगा, देन रिलीज फैक्टर जो है वो काम करते हैं, ठीक है। तो ए का तो हो गया 3, ए का 3 हो गया, तो अब आंसर तो आ ही गया सीधा, ठीक है ना। चलो आपने बोला हमको नहीं मालूम सर, हमको ये नहीं मालूम था, है ना, आपने बोल दिया, आपको पता है तो पता, हमको नहीं मालूम, तो हमने कहा चलो ठीक कुछ और बनाते हैं। ट्रांसलेशन मतलब ट्रांसलेशन की प्रक्रिया में क्या होगा बेटा? सिंपल सी बात है, यहां पर जो है आपका एमिनो एसाइल टीआरएनए सिंथेटेज जो है वो अमाइनो एसिड को वहां लेके आएगा, तो सेकंड बी का हो गया वन, बी का वन हो गया। चलो ये भी नहीं मालूम है, ट्रांसक्रिप्शन में आरएनए पॉलीमरेज काम करेगा, सी का फोर, सी का फोर भी एक ही जगह रखा है। डीएनए रेप्लिकेशन में ओकाजाकी फ्रेगमेंट बनेंगे, डी का टू, डी का टू भी हमारा जो है वो एक ही जगह दे रखा है। तो आंसर तो किसी भी कुछ भी मैच करते हैं आप, आंसर आपका आ जाता है यहाँ पे, टेन का आंसर सी, ठीक है। Eleven, which of the following experiment showed that eukaryotic DNA also show semi conservative replication? कौन से प्रयोग से मालूम चला हमें कि यूकैरियोटिक डीएनए भी सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन को दर्शाता है, ठीक है। अब यहां पर बच्चे क्या करते हैं, सिली मिस्टेक करते हैं, क्वेश्चन पढ़ते के साथ लगाते हैं मेसेल्सन एंड स्टॉल, जो कि गलत आंसर है, ठीक है। यूकैरियोटिक डीएनए लिखा है उसने, मतलब क्रोमोसोम की बात कर रहा है अभी वो, ठीक है, है ना। और यूकैरियोटिक डीएनए के बारे में साफ साफ एनसीईआरटी में लिखा है कि यूकैरियोटिक डीएनए के लिए बताया एक्सपेरिमेंट किया था वीसिया फेवा प्लांट के क्रोमोसोम पर टेलर ने एक्सपेरिमेंट किया था, ठीक है, क्लियर। तो आंसर इसका होगा ए। तो गलत देखो बेटा, क्वेश्चन को इसलिए ध्यान से पढ़ना, जल्दबाजी में गलती मत करना आप, है ना, ठीक है। आंसर हो गया इसका A. Twelve, a molecular biologist want to polymerize ribonucleotide in test tube. एक मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट चाहता है कि टेस्ट ट्यूब के अंदर राइबोन्यूक्लियोटाइड का हम पॉलीमराइजेशन कर ले, तो वो कौन सा एंजाइम इस्तेमाल करेगा? RNA polymerase second, RNA polymerase first, polynucleotide phosphorylase और ऑल ऑफ these. ठीक है, बताइए किसका यूज करके वो टेस्ट ट्यूब के अंदर, किसका यूज करके वो टेस्ट ट्यूब के अंदर जो है वो आरएनए को बना सकता है राइबोन्यूक्लियोटाइड से। अब यहां पर क्या है, आप ऑल आंसर मत लगाना बेटा, ये भी एक सिली मिस्टेक है, इसलिए मत लगाना क्योंकि ये जो आरएनए पॉलीमरेज सेकंड है और फर्स्ट है, ये डीएनए के टेम्पलेट पे काम, ये डीएनए के टेम्पलेट पे काम करते हैं, मतलब they are dependent on the template, जबकि this is the Severo Oka enzyme, ये सिवेरो ओका एंजाइम कहलाता है पॉलीन्यूक्लियोटाइड फास्फोराइलेज, जो कि टेम्पलेट इंडिपेंडेंट मैनर में, टेम्पलेट इंडिपेंडेंट मैनर में टेस्ट ट्यूब में राइबोन्यूक्लियोटाइड को डाल दो, इस एंजाइम को डाल दो, जोड़ देगा उनको, ठीक है। तो आंसर इसका है, साफ साफ एनसीईआरटी में लिखा है, आंसर है इसका सी, ठीक है। सिवेरो ओका enzyme polymerize ribonucleotide in template independent manner, याद रखिएगा, ठीक है, है ना। Question number thirteen, no tRNA is found in cytoplasm for, किसके लिए साइटोप्लाज्म में कोई टीआरएनए नहीं पाया जाता है? याद रखिए साइटोप्लाज्म में उसके लिए टीआरएनए नहीं पाया जाता है जो किसी भी एमाइनो एसिड को कोड नहीं करता है, और किसी भी एमिनो एसिड को जो कोड नहीं करते हैं वो क्या है, वो है नॉनसेंस कोडॉन, जो है स्टॉप सिग्नल कोडॉन, ठीक है। वो क्या है, यूएए, यूएजी और यूजीए। बताओ आंसर आ गया।
ठीक है, आंसर इज सी। फटाफट क्वेश्चन लगाते हैं बेटा हम, ठीक है ना। Question number 14, the dominance of RNA. Yes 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 yes, चुपचाप रहना, ये क्वेश्चन 2021 में आ सकता है, कह रहा हूं मैं आपसे, ठीक है ना। The dominance of RNA is clearly indicated by, किसके द्वारा आरएनए का डोमिनेंस साफ साफ दिखाई पड़ता है? From NCERT, for the NCERT, by the NCERT. के क्वेश्चन एनसीईआरटी का है फॉर नीट, ठीक है, याद रखना इस बात को, ठीक है। वही तुझे ना देखूं तो चैन आता नहीं, ठीक है, वही वाली किताब, ठीक है ना, है ना। हर पन्ना एनसीईआरटी का एक लेटर है भाई, ऐसे सोच के पढ़ लिया करो उसको, है ना, ठीक है, तो कुछ अच्छा होगा जिंदगी में। चलो तो अभी क्या बात करें, तो डोमिनेंस ऑफ आरएनए। आरएनए का डोमिनेंस कहता है भैया कि आरएनए जो है वो, वो स्प्लाइसिंग कर सकता है, वो जीनोम को करेक्ट है, एचएनआरएनए को एक्चुअल एमआरएनए में कन्वर्ट करता है, वो जीनोम में करेक्शन कर सकता है और मैसेज को आगे प्रोपेगेट कर सकता है, जो सबसे यूनिक फीचर है उसका। तो हम कहते हैं removal of intron from hnRNA से इंट्रॉन को निकाल देना और एक्सॉन को आपस में जोड़कर एक्चुअल एमआरएनए को तैयार कर देना, बहुत ट्रिकी काम है, बहुत ही स्पेसिफिक काम है और बड़ा इंपॉर्टेंट काम है। ये आरएनए कर पाता है और ये आरएनए स्प्लाइसिंग कहलाता है। यहां पर राइबोजाइम इन्वॉल्व होते हैं, स्प्लाइसियोसोम इन्वॉल्व होते हैं। तो आंसर इज सी, ठीक है, क्लियर। एनसीईआरटी का बेटा ध्यान रखना, ठीक है। Question number 15, the things which make RNA unstable and susceptible to mutation के वो कौन सी चीजें हैं जो आरएनए को जो है वो आरएनए को जो है वो का अस्थिर करती हैं और म्यूटेशंस के लिए उसको जो है वो संवेदनशील बनाती हैं। तो मैंने आपको बताया था राइबोज और डीऑक्सी राइबोज शुगर में फर्क ये है कि राइबोज शुगर में जो है सेकंड कार्बन पर एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट है, डीऑक्सी राइबोज में प्रेजेंट नहीं है, और सेकंड कार्बन का जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है वो रिएक्टिविटी को बढ़ाता है। फिर थाइमिन की तुलना में यूरोसिल मोर रिएक्टिव होता है, thymine is the 5 methyl uracil, thymine come reactive होता है। तो आंसर क्या आ गया इसका मतलब ये है कि presence of hydroxyl group at second carbon of pentose sugar and uracil, ये इसके कारण ये आरएनए मोर एक्टिव होता है। सीधा सीधा एनसीईआरटी में मेंशन है बेटा, इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ठीक है, क्लियर। अरे मैंने कुछ गलती किया क्या? आंसर बी कैसे हो सकता है इसका? Presence of OH group at second carbon of ribose sugar. हाँ देखो मैं, मैं गलती किया ना इसमें, देखो मैंने क्या गलती किया, मैंने जब पेंटोज शुगर पढ़ा आंसर लगा दिया, मैंने ऑप्शंस भी देखा ही नहीं, मैंने, मैंने इसी को दिखा मुझे तो, देखो जब ये this is right answer but this is more specific and more right के, तो राइबोज शुगर आ गया ना बेटा यहाँ पर, आरएनए है तो राइबोज शुगर बिल्कुल सही के, मतलब मैं अपनी गलती जो है वो एक्सेप्ट करता हूं कि मैंने यहां पर ऑप्शन पर देखो थर्ड वाले तो गलत हो गए, सेकंड कार्बन में मुझे पढ़ना था ध्यान से, मैंने नहीं पढ़ा। इसका मतलब ये कि मैं भी देखो आपके साथ साथ लगा रहा हूं क्वेश्चन के, एक्सप्लेन कर रहा हूं, ठीक है।
ठीक है, तो मैं क्लियर कर दूं। तो ये गलती जो मैंने जो गलती किया ना, इससे सबक सीखिए, इससे, है ना, <laughs> मतलब मैं गलती किया, इससे सबक सीखिए। गलती क्या किया मैं, मैं गलत नहीं था, मैंने पेंटोज शुगर, राइबोज पेंटोज होता, लड़ता रहूँगा बाद में बैठ के, पर नंबर नहीं मिलेगा। कोई कारण ये कि मोर स्पेसिफिक आंसर वहीं लिखा हुआ था राइबोज शुगर, मैं लिख, मैं लगा दिया पेंटोज को, ठीक है, मुझे लगा मैं सही हूँ क्योंकि मैंने पढ़ा ही नहीं ऑप्शन। सच्चाई बता रहा हूं मैं, जल्दी जल्दी में ऑप्शन मैंने देखा, इसको देखा, मेरे को मेरी नजर डी पे गई, मैंने कहा हाँ ये लिखा है सेकंड, पढ़ा, मैंने कहा सही है। ऐसा होता है एग्जाम में, ऐसा होता है। हाँ, मुझसे जेन्युइन गलती हुई है, मतलब ऐसा नहीं कि मैंने गलती तुम्हें दिखा रहा था कि देखो ऐसा होगा, नहीं, जेन्युइनली मैंने गलती किया है, डी मैंने लगाया जबकि आंसर इसका बी है, ठीक है। क्यों बी है? क्योंकि पेंटोस की तुलना में राइबोज is more specific, क्योंकि पेंटोस शुगर तो दो तरह की होती है, राइबोज और डीऑक्सीराइबोज के, यहां पर राइबोज होगा मतलब सेकंड कार्बन पर हाइड्रोक्सी ग्रुप प्रेजेंट है उसमें राइबोज में, क्लियर, ठीक है। सभी पेंटोस शुगर में ऐसा नहीं होता है, इसलिए मेरा आंसर जो है वो क्या आंसर, इसका आंसर हो गया आपका beta B is the right answer, ठीक है ना। तो यहां पे हम लगाते हैं इसमें सिली मिस्टेक, ठीक है, मैंने किया, मेरा चार नंबर काट लो भाई तुम लोग, है ना, पांच नंबर, चार नहीं पांच, एक, एक अच्छे क्वेश्चन का नंबर भी लेके जाएगा ना ये, चलो ठीक। Question number sixteen, to prove that DNA is genetic material scientist use के, डीएनए जेनेटिक मटेरियल है, इसको सिद्ध करने के लिए वैज्ञानिकों ने क्या उपयोग किया बताइए, है ना। अब यहां पर सिर्फ ध्यान रखिए, ओके, यहां पर आपको बताना है कि डीएनए जेनेटिक मटेरियल है, इसको सिद्ध करने के लिए साइंटिस्ट ने क्या यूज किया। तो गल-, सिली मिस्टेक मत करना, जल्दबाजी में ए मत लगा देना, क्योंकि ए, डीएनए एस तो समझ में आता है कि ट्रांसफॉर्मेशन में इस्तेमाल हुआ था, पर ये सेमी कंजर्वेटिव मोड को सिद्ध करने के लिए यूज किया गया था। ठीक है, आंसर आएगा इसका ये, मतलब ये यूज किया था हमने बैक्टीरियल ट्रांसफॉर्मेशन एक्सपेरिमेंट में, और फास्फोरस इस्तेमाल किया था हमने बैक्टीरियोफेज एक्सपेरिमेंट में, तो आंसर is B. ठीक है, यहां पर भी गलती होती है, है ना बेटा, ठीक है, देखो ना, ठीक है ना, डीएनए ट्रांसफॉर्मेशन के लिए और फास्फोरस थर्टी टू जो है वो बैक्टीरियोफेज एक्सपेरिमेंट में इस्तेमाल किया गया था। हर्सी और चेज ने किया था, ट्रांसफॉर्मेशन ग्रिफिथ ने किया, लेकिन ट्रांसफॉर्मिंग प्रिंसिपल की खोज की थी एवरी मैक्लॉयड मैककॉर्टी ने। सेवनटीन, Genetic information in a DNA molecule is coded in this के, एक डीएनए मॉलिक्यूल में जेनेटिक इंफॉर्मेशन किसमें कोड के रूप में होती है, कैसे कोड होती है के, तो number of bases, length of DNA, sequence of nucleotide, number of nucleoside के। ध्यान से बात, जो भी स्पेसिफिसिटी है बेटा डीएनए मॉलिक्यूल में जेनेटिक इंफॉर्मेशन लिखी होती है वो न्यूक्लियोटाइड के एक स्पेसिफिक सीक्वेंस के कारण होती है, ठीक है, और उसी से जेनेटिक मैसेज बनता है और उसी मैसेज को एमआरएनए कॉपी करता है जेनेटिक कोड के रूप में। तो आंसर आएगा इसका sequence of nucleotide is important, ये इंफॉर्मेशन के लिए इंपॉर्टेंट। लैंग्वेज के समान है, ए से लेकर जेड तक लिखा है, तो जिस मैंने लिखा ना कि बी ओ वाई लिखा मैंने, ठीक है, तो ये बॉय हो गया, ठीक है, ठीक है। यदि मैं ओ बी वाई लिखूं तो इसका कोई मतलब नहीं, इसका मतलब है, ठीक है, क्योंकि सिंपल सी बात है कि आपका सीक्वेंस मैटर करता है, ठीक है।
Question number 18, the polymerase chain reaction is a technique that के पॉलीमरेज चेन रिएक्शन को जो है वो कैरी मुलिस ने बताया था। बताइए ये एक टेक्निक, इससे क्या करते हैं? इससे बिल्कुल सही, इससे स्पेसिफिक डीएनए सीक्वेंस को हम लेबोरेटरी के अंदर मल्टीपल टाइम जिसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं, उसको हम के in vitro replication of specific DNA sequence में इसका हम इस्तेमाल करते हैं। और यहां पर हम जो है वो कौन सा एंजाइम यूज करते हैं, इसमें टेक पॉलीमरेज इस्तेमाल करते हैं। थर्मस एक्वेटिकस बैक्टीरिया से मिलता है, जो टेम्परेचर सेंसिटिव जो, जो है, जो है थर्मोलेबाइल है, जो हम कहते हैं कि जो है जो, जो कि थर्मल रेजिस्टेंट एंजाइम होता है, जो हाई टेम्परेचर में भी काम कर सकता है, ठीक है। Question number 19, removal of intron and joining of exon in a definite order in transcription unit इसका अभी बताया मैंने कि इंट्रॉन को निकालकर बाहर कर देना, एक्सॉन को जोड़ देना, स्प्लाइसोसोम करता है, इस प्रोसेस को हम स्प्लाइसिंग कहते हैं। टेलिंग का मतलब होता है कि जो एमआरएनए बनता है उस एमआरएनए में पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेसिंग होती है, तो एमआरएनए में पॉली ए, पॉली ए टेल को जोड़ देना टेलिंग कहलाता है, और सेवन मिथाइल ग्वानोसिन को सामने ऐड कर देना, फाइव प्राइम एंड पर ऐड कर देना, कैपिंग कहलाता है। टेलिंग और कैपिंग और स्प्लाइसिंग ये पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेसिंग में आता है। एनसीईआरटी में एक इमेज दे रखा है, वो ध्यान से देख लेना, ठीक है। 20, it has not escaped our notice that the specific pairing we would we have postulated immediately suggest a possible copying mechanism for genetic material. This this is written by किसने लिखा है इसको, के इन किनके द्वारा लिखा गया है ये जो स्टेटमेंट दे रखा है, साफ साफ एनसीईआरटी में स्टेटमेंट दिया गया है। वॉटसन और क्रिक ने दिया था स्टेटमेंट, जो बताता है कि वॉटसन और क्रिक ने semi conservative mechanism of DNA replication के बारे में फर्स्ट टाइम बतलाया था, प्रूफ किया था मेसेल्सन और स्टॉल ने। Answer is Watson and Crick, ठीक है ना, याद रखिएगा। 21, which is the initial step in mRNA maturation process के एमआरएनए के मैच्योरेशन प्रोसेस में मतलब पोस्ट ट्रांसक्रिप्शनल प्रोसेसिंग में सबसे पहले होता है बेटा कैपिंग, ठीक है। कैपिंग का मतलब होता है फाइव प्राइम एंड पर सेवन मिथाइल ग्वानोसिन को हम ऐड करते हैं, ठीक है, है ना। और पॉली एडाइलेशन का मतलब होता है टेलिंग, के स्प्लाइसिंग का मतलब होता है इंट्रॉन काटकर अलग कर देना, एक्सॉन को आपस में जोड़ देना, ठीक है, याद रखिएगा। 22, amino acid is carried by tRNA at its के एमिनो एसिड टीआरएनए के कौन से सिरे पर जुड़ते हैं, तो याद रखिएगा कौन सा सिरा ऐसा है जो सबसे अधिक रिएक्टिव इसका होता है, वो होता है वो सिरा जहां पर पेंटोज शुगर के पास में हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट होगा और जो है थ्री प्राइम हिस्से पर हाइड्रोक्सिल ग्रुप प्रेजेंट होता है, उसी को रिप्लेस करके वहां पर जो है अमाइनो एसिड जुड़ता है, ठीक है। तो आंसर इसका हो गया three prime end where O H is present tRNA में, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा।
23, which is recognition site of tRNA? tRNA में कौन सा पहचाने जाने वाला स्थल होता है, यानी टीआरएनए के लिए स्पेसिफिक जिसकी मदद से वो एमआरएनए को पहचानता है, जिसकी मदद से हम टीआरएनए को अलग-अलग पहचान सकते हैं, वो कौन सा है बेटा? वो होता है एंटीकोडॉन, ठीक है। एंटीकोडॉन, एंटीकोडॉन कोडॉन को पहचानने में हेल्प करते हैं, ठीक है, इसलिए इसको हम टीआरएनए को एडाप्टर मॉलिक्यूल भी कहते हैं, ठीक है, एंटीकोडॉन। क्लियर, याद रखना बेटा। फिर नेक्स्ट, आरएनए प्राइमर की जरूरत क्यों पड़ती है? What RNA primer is required for? के आरएनए प्राइमर छोटा सा आरएनए का एक पीस होता है जो प्राइमर एंजाइम की हेल्प से बनता है, स्मॉल फ्रेगमेंट ऑफ आरएनए होता है, और ये स्मॉल फ्रेगमेंट ऑफ आरएनए एक स्टेपिंग स्टोन के समान काम करता है, मार्गदर्शक के रूप में काम करता है, किसके लिए? डीएनए पॉलीमरेज के लिए। And it is very important for the process of DNA replication के, और स्पेशली लैगिंग स्ट्रैंड पर यह बड़ा इंपॉर्टेंट टास्क करता है, प्ले करता है, ठीक है, ठीक है। Question number 25, value, constant value of DNA referred के, मतलब यहाँ पे सी वैल्यू मिसिंग है बेटा, यहाँ पे इसके सी वैल्यू के, सी वैल्यू ये होना चाहिए था, सी वैल्यू ठीक कर लो इसको के, C value, constant value of DNA refers to, क्या मतलब इसका? डीएनए के सी वैल्यू का मतलब है कि एक ऑर्गेनिज्म के एक genome, haploid set of chromosome, haploid set of chromosome को हम जीनोम कहते हैं, उसके अंदर टोटल डीएनए जो पाया जाता है उसे सी वैल्यू ऑफ डीएनए कहते हैं। नॉर्मल सोमेटिक सेल जो diploid, diploid normal somatic cell में टू सी डीएनए अमाउंट होता है, ठीक है ना। तो आंसर इसका है total amount of DNA per genome को हम सी वैल्यू ऑफ डीएनए कहते हैं, ठीक है। Question number 26, reverse transcription was first shown by 2021 का एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है बेटा, प्रीवियस एग्जाम से लिया गया क्वेश्चन के। तो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन को टैमिन और वॉल्टीमोर ने बतलाया था, याद रखिएगा, इसे इसीलिए टैमिनिज्म भी बोलते हैं इसको हम। 27, the scientist involve in the discovery of DNA as chemical base of heredity के, वे वैज्ञानिक जिन्होंने डीएनए को, डीएनए की, आ, रासायनिक, डीएनए की जो है वो, वंशागति, डीएनए को वंशागति के रासायनिक आधार के रूप में बतलाया, वो साइंटिस्ट कौन है? मतलब जिन्होंने बायोकेमिकल नेचर ऑफ जीन को बताया, जिन्होंने पहली बार बताया कि वंशागति कैरेक्टर में कौन सा मॉलिक्यूल इन्वॉल्व हो सकता है, कौन सा केमिकल ऐसा जिसमें हेरिडिटरी कैरेक्टर हो सकते हैं, पहली बार बताया था एवरी मैक्लॉड मैककॉटी ने बैक्टीरियल ट्रांसफॉर्मेशन एक्सपेरिमेंट, ठीक है ना। आंसर इसका है 1933 से 1944 तक इन्होंने प्रयोग किए, 1944 में रिजल्ट दिए और बताया इन्होंने कि the DNA is the genetic material के हम कहते हैं कि ही they are the first time they establish the biochemical nature of gene.
28, ओकाजाकी फ्रेगमेंट क्या होते हैं बताइए। ओकाजाकी फ्रेगमेंट देखो बेटा, जब भी डीएनए रेप्लिकेशन होता है तो हम कहते हैं कि semi conservative mode of DNA replication होता है। एक स्ट्रैंड होती है लीडिंग स्ट्रैंड, एक होती है लैगिंग स्ट्रैंड। लीडिंग स्ट्रैंड पर कंटिन्यूअस डीएनए बनता है क्योंकि वहां पर डीएनए टेम्पलेट पर आरएनए डीएनए पॉलीमरेज को 5 प्राइम से 3 प्राइम डायरेक्शन मिल जाता है, तो लगातार काम करता है, लीडिंग स्ट्रैंड बोलते हैं। लैगिंग स्ट्रैंड पर डीएनए का निर्माण अंदर से बाहर की ओर धीमे धीमे टुकड़ों में होता है और उन्हें हम, उसे हम ओकाजाकी फ्रेगमेंट कहते हैं। बाद में इन ओकाजाकी फ्रेगमेंट को डीएनए लाइगेज आपस में जोड़ता है, ठीक है। तो आंसर क्या होगा इसका? These are the small DNA segment जो कि जो है अंदर से जो कि अंदर से बाहर बनते हैं। अब चूंकि क्या होता है, ये जो डीएनए स्ट्रैंड इसमें बनते हैं, लैगिंग स्ट्रैंड का डायरेक्शन क्या होता है, लैगिंग स्ट्रैंड का डायरेक्शन जो है वो 5 प्राइम से 3 प्राइम होता है, तो उस पर जो डीएनए स्ट्रैंड बनता है वो 3 प्राइम से 5 प्राइम दिशा में उसको बनाना पड़ता है, तो अंदर से बाहर की ओर बनता है डीएनए, ठीक है। मतलब अंदर जनरली एंजाइम तो बाहर से अंदर एंटर करेगा ना बेटा, ठीक है, तो यहाँ पे अंदर से एंजाइम को बाहर लाना पड़ता है, ठीक है, बनता उसी डायरेक्शन में, लेकिन यहाँ पे स्ट्रैंड देखोगे तो आपको लगेगा कि अपोजिट डायरेक्शन में जो स्ट्रैंड बन रहा है। तो आंसर क्या होगा इसका? स्मॉल डीएनए फ्रेगमेंट जो कि डीएनए टेम्पलेट पर बनता है, जो कि ऐसा डीएनए टेम्पलेट जो कि 3 प्राइम से 5 प्राइम डायरेक्शन की ओर डीएनए को बना रहा होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे तो ये जो डायरेक्शन लिखा है ना, ये, ये टेम्पलेट का बाहर से डायरेक्शन देख रहे हैं उसके अकॉर्डिंग लिखा है हमने, ठीक है। टेम्पलेट के ऊपर जो डीएनए बन रहा है उसके डायरेक्शन की बात कर रहे हैं, ठीक है, क्लियर। तो देखो बेटा यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आंसर आप सी मत ला दीजिए, more specific answer is D, है ना, ठीक है। डायरेक्शन किसका देखेंगे बेटा, लिखा small DNA fragment formed over DNA template running in 3 prime से 5 प्राइम डायरेक्शन के, एंड ये छोटा डीएनए फ्रेगमेंट जो बन रहा है वो कहां बन रहा है, 3 प्राइम से 5 प्राइम डायरेक्शन। बाहर से देखोगे डायरेक्शन ये दिखाई पड़ेगा, पर एक्चुअली बनता क्या है, अंदर से बाहर की ओर बनता है, ठीक है। तो answer D is more correct answer, ठीक है। देखिए सही आंसर है ना। तो क्वेश्चन को बेटा ज्यादा ज्यादा सोच के गलत मत करना है इसको आप, है ना। Question number 29, number of DNA coil of a nucleosome is, एक न्यूक्लियोसोम पर डीएनए कितना कॉइल करता है, तो 1.75 टर्न होता है, मतलब एक सही 3/4 के, क्लियर। आंसर is C, याद रखने वाला क्वेश्चन है सीधा, ठीक है। 30, Escherichia coli fully level with N15, एक एस्चेरिचिया कोलाई में N15 से लेवल किया गया है, उसे नॉर्मल N14 वाले मीडियम में ग्रो कराया गया है, तो डीएनए मॉलिक्यूल जो एक जनरेशन के बाद मिलता है वो क्या होगा? देखो बेटा, हैवी डीएनए मतलब जिसकी दोनों स्ट्रैंड में N15 present होगा, एक जनरेशन के बाद नॉर्मल मीडियम में क्या होगा, दोनों हैवी स्ट्रैंड वाली डीएनए अलग अलग हो जाएंगी और उसके ऊपर नॉर्मल डीएनए स्ट्रैंड बनेगा, तो दोनों डीएनए स्ट्रैंड बनेंगी हाइब्रिड। हाइब्रिड डीएनए स्ट्रैंड एक समान होंगी लेकिन पेरेंटल डीएनए से अलग होंगी। आंसर आ गया, they have same density but do not resemble parental DNA, parental DNA को ये रिजेंबल नहीं करती है। अरे आंसर कैसे पहले से दिख रहा है, ठीक है, ठीक, सेम डेंसिटी होगा परंतु ये पेरेंटल डीएनए से डिफरेंट होंगी। 31, DNA replication requires, DNA replication में किसकी जरूरत है? एक तो वो उस एंजाइम की जरूरत है जो डीएनए को बना दे, यानी याद रखिएगा कि डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट ड्यूअल पर्पस का काम करते हैं। डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट जो है ये एनर्जी प्रोवाइड करते हैं और साथ साथ में ये सबस्ट्रेट के रूप में भी काम करते हैं, जुड़ते हैं, जुड़कर बनाएंगे डीएनए को, तो डीएनए पॉलीमरेज चाहिए। और जो लेगिंग स्ट्रैंड पर जो ओकाजाकी फ्रेगमेंट बन रहे होते हैं उनको जोड़ने के लिए लाइगेज चाहिए होता है। तो आंसर हो गया इसका DNA polymerase and DNA ligase दोनों की रिक्वायरमेंट होगी। ठीक है, 32 रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज क्या है? अब देखो वही क्वेश्चन सेम प्रकार का क्वेश्चन अलग प्रकार पूछा है। ठीक है, ribonucleotide polymerizing enzyme, polypeptide polymerizing enzyme, amide polymerizing enzyme, deoxyribonucleotide polymerizing enzyme. ठीक है, देखो रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज आरएनए के टेम्पलेट पर डीएनए बनाएगा और डीएनए बनाने के लिए किसको जोड़ना पड़ेगा आपको? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड को जोड़ना पड़ेगा। तो क्या हो गया आंसर इसका? डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड पॉलीमराइजिंग एंजाइम होता है। ठीक है, this is the answer. ठीक है, 33 DNA sequence of A T T C G A T G is transcribed as, transcribed as, ठीक है, ट्रांस, ठीक है, अनुलेखन पूछा ना, तो देखो सिंपल सी बात है, rule of base pairing, A के सामने यू आएगा, टी के सामने ए और ए आएगा, कहां दे रखा है, सबको मैच करनी होती है, शुरू में मैच क्या मिल गया हमको answer, answer is beta B. ठीक है, 34 DNA synthesis can be measured by estimating, uh, estimating incorporation of radio label के डीएनए सिंथेसिस को यदि स्पेसिफिकली जानना हो तो कौन सा ऐसा मौलिक चीज है जो केवल डीएनए में मिलेगा आपको? राइबोस शुगर आरएनए में होता है बेटा, ठीक है, यूरेसिल भी आरएनए में होता है, एडेनिन डीएनए आरएनए दोनों में होता है, लेकिन थाइमिन केवल और केवल डीएनए में होता है। That is right answer is thymidine. 35 which one is involve in DNA repair, कौन सा एक डीएनए रिपेयर में इन्वॉल्व होता है? देखो बेटा ये एनसीईआरटी में डायरेक्टली नहीं लिखा है, लेकिन आपको पता होना चाहिए, मोस्ट फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो डीएनए रिपेयरिंग में डीएनए पॉलीमरेज 1 जो है it is having the more it is having more task of editing, इसके पास डीएनए बनाने के बाद एडिटिंग का काम होता है, ये डीएनए को एडिट करता है, उसकी रिपेयरिंग भी करता है। ठीक है, तो पॉलीमरेज मेन पॉलीमराइजिंग एंजाइम क्या होता है बैक्टीरिया में? DNA polymerase third is the main polymerizing enzyme. ठीक है, 36 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चन है, isotope used in proving semi conservative replication of DNA. के वे आइसोटोप जिनका उपयोग, जिसका उपयोग डीएनए के सेमी कंजर्वेटिव रेप्लिकेशन को बताने के लिए किया गया, प्रूफ करने के लिए किया गया, वो थे नाइट्रोजन के आइसोटोप। और ये डेंसिटी में डिफर, ये रेडियो एक्टिव नहीं थे, ये डेंसिटी इनकी अलग अलग थी, N fourteen and N fifteen. Meselson Stahl ने इसको यूज किया, कहां गया? आंसर is this one. ठीक है, क्लियर। और डेंसिटी ग्रेडियंट सेंट्रीफ्यूगेशन का इस्तेमाल किया गया था, सीजियम क्लोराइड का मीडियम रखा गया था, जो मीडियम सीजियम क्लोराइड का जो मीडियम था वो था सिक्स एम।
कॉन्सेंट्रेशन उसका, ठीक है ना। 37, which disease is spread by activation of oncogene, कौन सी बीमारी ऑन्कोजीन के एक्टिवेट हो जाने पर, पर आगे फैल जाती है? याद रखिएगा कि एक जीन जो सबसे इंपॉर्टेंट जीन है उसको ट्यूमर सप्रेसर जीन बोलते हैं, P fifty three gene, tumour suppressor gene होता है, इसमें म्यूटेशन हो जाता है तो फिर पी फिफ्टी थ्री नॉर्मल प्रोटीन नहीं बन पाता है, जो वॉचमैन ऑफ जीनोम कहता है, पी फिफ्टी थ्री प्रोटीन को वॉचमैन ऑफ जीनोम कहते हैं, वो जीनोम वो, वो, अ, अ, प्रो-, ऑन्कोजीन को एक्टिव होने से रोकता है, के प्रोटो, प्रोटो ऑन्कोजीन को एक्टिव होने से रोकता है वो, के जब कभी जो है वो, अ, ऑन्कोजीन मतलब ऐसे जीन जो कैंसर कॉजिंग जीन है वो एक्टिवेट करा-, कराते हैं, वो मतलब प्रोटो ऑन्कोजीन, सी ऑन्क बोलते हैं, एनसीईआरटी में सी ऑन्क बोलते हैं, कहाँ ह्यूमन हेल्थ एंड डिजीज में सी ऑन्क ऑन्को प्रो, प्रोटो ऑन्कोजीन होते हैं, ये एक्टिवेट होकर ऑन्कोजीन बन जाते हैं, तो इससे क्या होता है, कैंसर होता है इससे, आंसर is cancer, ठीक है, clear. 38, which is true of for true for DNA polymerase, के ट्रू फॉर होना, के ट्रू फॉर डीएनए पॉलीमरेज कौन सा, अब ये जो प्रिंटिंग एरर है ना, ये बुक्स की एरर है, के डीएनए हेलिकेस के लिए क्या सही है, ये डीएनए स्ट्रैंड को सेपरेट करता है, रेप्लिकेशन फॉर्क को बनाने में हेल्प करता है, बिल्कुल सही है। एटीपी रिक्वायरिंग अनबाइंडिंग, ये बिल्कुल डीएनए का अनबाइंडिंग करता है और एनर्जी कंज्यूम करता है, एटीपी लेकर ये एटीपी को हाइड्रोलाइज करता है, एटीपी रिक्वायर होता है इसको, और ये डीएनए के दोनों स्ट्रैंड को अलग-अलग करता है, अनबाइंडिंग करता है, ठीक है, और इसलिए helicase one of the very important enzyme, answer इसका ऑल ऑफ the, okay, ठीक है ना। ये देखो बेटा, ये क्या है, ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है, और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए दिमाग में रखना है इसको। 39, correct sequence of code transfer during polypeptide formation, जब प्रोटीन चेन या पॉलीपेप्टाइड बनता है तो सही क्रम क्या होगा, यानी डीएनए किसको सूचना देगा, डीएनए अपना इंफॉर्मेशन एमआरएनए को देगा, एमआरएनए जो है वो राइबोसोम के पास जाएगा, वहां पर टीआरएनए को कॉल करेगा, कोडॉन एंटी कोडॉन से जुड़ेगा और उसके बाद अमाइनो एसिड को जोड़कर पेप्टाइड बॉन्ड बनेंगे, प्रोटीन बन जाएगा। तो मेरे हिसाब से आंसर इसका ए is correct, बाकी तो जहां शुरू कर रहे हैं सही गलत है, आंसर इसका हो गया ए, ए, ठीक है ना, कि डीएनए पर जेनेटिक मैसेज, एमआरएनए पर कोडॉन, टीआरएनए पर anti codon, then amino acid, ठीक है, answer is A. Last question आज का, enzyme required for peptide formation, इसके वो एंजाइम जो पेप्टाइड फॉर्मेशन के लिए रिक्वायर होता है वो कौन सा एंजाइम बताइए, ठीक है। याद रखिएगा ये एंजाइम में कैटालिटिक आरएनए भी होता है, इसका, इसका पार्ट कैटालिटिक आरएनए होता है, ठीक है। राइबोसोम की लार्जर सब यूनिट में देखने मिलता है। Answer is peptidyl transferase, answer is peptidyl transferase, it is the right answer, ठीक है। अब देखो हमने बहुत जल्दी जल्दी, बहुत जल्दी जल्दी, समय खराब नहीं किया मैंने आपका, 44 मिनट में हमने 40 क्वेश्चंस को देखा, हमने सभी क्वेश्चन बड़े लॉजिकल क्वेश्चन थे, सोचने वाले क्वेश्चन थे। तो बेटा देखो ऐसे ही क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, इसलिए प्लीज इनको प्रैक्टिस कीजिए। पिछला जो पढ़ा दिया है मैंने उसको रिवाइज कीजिए, अपने की नोट जरूर रिवाइज कीजिए, और जो आपने बुकमार्क क्वेश्चन कर रखे थे ऐप के अंदर उनको भी एक बार देख लीजिएगा, ठीक है ना।
है ना। अब कुछ बच्चों का बोला सर डीपीएस में हमने बहुत वैरायटी के क्वेश्चन लगाए थे, वो सब देखो सारे क्वेश्चन हमने तो टोटल पूरे साल में हम लोगों ने जो क्वेश्चन लगाया है उसका नंबर जो है 20,000 से अधिक क्वेश्चन है उनके, यानी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी लगाओ तो थर्टी ट्वेंटी फाइव, मतलब आप मैं कह रहा हूं अकेले बायोलॉजी में जो है वो तकरीबन बारह पंद्रह हजार क्वेश्चन लगाया हुआ हमने, 15,000 के आसपास, ठीक है। फिजिक्स केमिस्ट्री मिला लोगे तो तकरीबन पच्चीस छब्बीस हजार क्वेश्चन लगाया हुआ है। आप छब्बीस हजार क्वेश्चन थोड़े रिवाइट करो, वो तो साल भर में लगाया था हमने। इस समय आपको इंपॉर्टेंट देखो वो क्या था, वैरायटी ऑफ कवर, यानी कोई भी बाउंसर क्वेश्चन। अब आप, मैं कह रहा हूं आपसे साल भर पढ़ा है आपसे ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा जो आपने देखा ना हो, ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं होगा जो आपको नहीं आता हो, सब आपको आता है। अब आपको बस हिम्मत रखे, अपने आप को, अपने आप को जो है वो जोड़कर रखना, आपको समेट कर कि हम कर लेंगे। तुम पढ़े सब कुछ हो बेटा, यदि ईमानदारी से अपने बायोमेंटर्स को फॉलो किया है तो पढ़ा सब कुछ है आपने, सब आपको आता है, भरोसा रखिए। अब नहीं पढ़ा तो कोई कुछ नहीं कर सकता उसमें। भाई नहीं पढ़ा तुमने, तुमने ट्रेंड चेंज कर रहे थे पूरे साल भर के देख रहे थे कि वहां पे सर क्या बोलते, वो वाले सर क्या बोलते, ये वाले सर क्या बोलते, तो कोई कुछ नहीं कर सकता। लेकिन जो शिद्दत से पूरे साल फॉलो किया है वो तो फोड़ के आएगा, कोई दो राय नहीं इसमें, ठीक है। चलिए बेटा मिलते हैं अगली क्लास में, बाय बाय। पढ़िएगा, है ना, ध्यान रखिए अपना, ऑल the best.